नमस्कार, आप देख रहे हैं Smart Business Plus दीपक कुमार के साथ, और समय हो चुका है खेती किसानी की महत्वपूर्ण खबरों का। किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Lauki Ki Unnat Kheti Kainse karen और कम जमीन से अच्छी पैदावार और अच्छा मुनाफा कैसे प्राप्त करें। यदि आप खेती किसानी को एक बिजनेस के तौर पर देखोगे तो वाकई में फ़ायदा होगा, और ये जो समय चल रहा है लौकी के लिए काफ़ी अच्छा है, क्योंकि आने वाले समय में लौकी का भाव आपको अच्छा मिल जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको अभी से तैयारी करनी पड़ेगी। जो सितंबर अक्टूबर का महीना रहेगा उसमें बुआई कर दोगे तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो यहाँ पर हम आपके लिए ए टू जेड इन्फॉर्मेशन देंगे, कृपया वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और आपके जो भी डाउट है हमें कमेंट करें। और आने वाले वीडियोस में बहुत जल्द हम jaivik kheti के बारे में विस्तार से बताएंगे और हर एक वीडियो jaivik kheti के बारे में होगी, तो कृपया आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जलवायु कैसी होना चाहिए। तो लौकी की खेती के लिए गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। यह पाले को सहन करने में बिल्कुल असमर्थ होती है। इसके लिए 18 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम होना चाहिए। इसको गर्म एवं तर दोनों मौसम में उगाया जा सकता है। उचित बढ़वार के लिए पाले रहित 4 महीने का मौसम अनिवार्य है। लौकी की बुआई गर्मी और वर्षा ऋतु में की जाती है, लेकिन आप सर्दियों के मौसम में भी कर सकते हैं। थोड़ा प्रोडक्शन कम मिलेगा लेकिन आराम से मिल जाएगा। लौकी की उन्नतशील किस्मों की बात करें तो इसकी कई सारी किस्में हैं, जैसे पूसा समर, संकर पूसा मेघदूत, हिसार सिलेक्शन लंबी, पंजाब लंबी, पंजाब कोमल, गोल किस्में, पूसा समर, प्रलोफिक राउंड, संकर पूसा मंजरी, हिसार सिलेक्शन गोल, पूसा संदेश, कोयम्बटूर 9, अर्का बहार, पंत संकर लौकी 1, पूसा संकर 3, नरेंद्र संकर लौकी और आजाद नूतन। इसके अलावा भी मार्केट में बहुत सारी किस्में ऐसी हैं जो प्रचलित हैं, तो आप उनका भी चुनाव कर सकते हैं। बात करें बोने के समय की, तो ग्रीष्मकालीन फसल के लिए जनवरी से मार्च का महीना बेस्ट है। वर्षाकालीन फसल के लिए जून से जुलाई का महीना बेस्ट है। और ये जो सर्दी की मौसम है, शरदकालीन फसल के लिए सितंबर से अक्टूबर महीने का मौसम बहुत ही अच्छा है। बीज की मात्रा की बात करें तो एक हेक्टेयर फसल के लिए 1 से 1.5 किलो बीज पर्याप्त होता है। बात करें खाद और उर्वरक की, तो सबसे पहले ऑर्गेनिक खाद की बात कर लेते हैं, क्योंकि हमारा रुझान और हमारा मेन मकसद है कि हमारे किसान भाई ज़्यादातर jaivik kheti करें, ऑर्गेनिक खेती करें। तो लौकी की फसल और अधिक पैदावार लेने के लिए सबसे पहले उसमें कंपोस्ट खाद का होना बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए एक हेक्टेयर भूमि में लगभग 40 से 50 क्विंटल गोबर की अच्छे तरीके से सड़ी हुई खाद और 20 किलोग्राम नीम की खली और 30 किलोग्राम अरंडी की खली, इन सब खादों को अच्छी तरह मिलाकर अच्छी तरह से मिश्रण तैयार कर खेत में बुआई के पहले इस खाद को समान मात्रा में बिखेर देना चाहिए और फिर अच्छे तरीके से खेत की जुताई कर खेत को तैयार करें। इसके बाद बुआई करें और जब फसल 20 से 25 दिन की हो जाए तब उसमें नीम का काढ़ा और गौमूत्र लीटर प्रति लीटर मिलाकर अच्छी तरह से मिश्रण तैयार कर फसल में तरबतर कर छिड़काव करें और हर 10 से 15 दिन के अंतराल पर छिड़काव करें। अब बात करें कि यदि आप रासायनिक खेती करेंगे तो किस तरीके से करेंगे, तो 250 से 300 क्विंटल सड़ी गोबर की खाद आखिरी जुताई के समय खेत में अच्छी तरीके से मिला देना चाहिए। इसके साथ ही 80 किलोग्राम नत्रजन, 80 किलोग्राम फास्फोरस एवं 40 किलोग्राम पोटास तत्व के रूप में देना चाहिए। नत्रजन की आधी मात्रा, फास्फोरस एवं पोटास की पूरी मात्रा खेत की तैयारी के समय तथा नत्रजन की आधी मात्रा दो भागों में टॉप ड्रेसिंग के रूप में देना चाहिए। पहली बार तीन से चार पत्तियां पौधे पर आने पर तथा दूसरी बार फूल आने पर नत्रजन देना चाहिए। बात करें सिंचाई एवं खरपतवार नियंत्रण की, जायद में लौकी की खेती के लिए प्रत्येक सप्ताह सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन खरीफ अर्थात बरसात में इसके लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती। पानी न बरसने पर एवं ग्रीष्मकालीन फसल के लिए आठ से दस दिन के अंतराल पर सिंचाई करें। फसल को खरपतवारों से मुक्त रखना चाहिए और फसल में तीन से चार बार हल्की निराई गुड़ाई करते रहना चाहिए। गहरी निराई गुड़ाई करने पर पौधों की जड़ें कटने का भय रहता है, तो आपको थोड़ा सावधानी पूर्वक करना है। और सिंचाई की सर्दियों के मौसम की बात करें तो हर हफ्ता में आपको सिंचाई करनी है, प्रत्येक हफ्ते में, तो आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी, फसल अच्छे से बन जाएगी। और जब पाले की समस्या हो, आपको लगे कि कोहरा छाया हुआ है, पाला गिर सकता है, तो उस समय भी आप सिंचाई कर दीजिए। और यदि शाम के समय सिंचाई कर दोगे तो और बेस्ट रहेगा, जो कि रात भर जमीन में फसल में नमी बनी रहेगी। और यदि इसमें कोई रोग लगता है तो उसकी रोकथाम कैसे करेंगे और कौन-कौन से रोग लग सकते हैं ये समझ लीजिए। तो इसमें लगता है लालड़ी रोग। अब बात कर लेते हैं कि लौकी की फसल में लगने वाले कीट और रोगों की, तो उनकी रोकथाम कैसे करेंगे आप। पौधों पर दो पत्तियां निकलने पर इस कीट का प्रकोप शुरू हो जाता है। यह कीट पत्तियों और फूलों को खाता है। इस कीट की सुंडी भूमि के अंदर पौधों की जड़ों को काटती है। रोकथाम की बात करें तो इसकी कम से कम 40 से 50 दिन पुराना 15 लीटर गौमूत्र को तांबे के बर्तन में रखकर 5 किलोग्राम धतूरे की पत्तियों एवं तने के साथ उबालें। जब साढ़े सात लीटर गौमूत्र शेष रह जाए तो इसे आग से उतारकर ठंडा करें एवं छान लें। मिश्रण तैयार कर तीन लीटर को प्रति पंप के द्वारा फसल में तरबतर कर छिड़काव करेंगे तो ये समस्या खत्म हो जाएगी। और यदि फल की मक्खी लगी हुई है तो क्या होगा, यह मक्खी फलों में प्रवेश कर जाती है और वहीं पर अंडे देती है। अंडों से सुंडी बाहर निकलती है, वह फल को बेकार कर देती है और यह मक्खी विशेष रूप से खरीफ वाली फसल को अधिक हानि पहुंचाती है। रोकथाम की बात करें तो कम से कम 40 से 50 दिन पुराना वही 15 लीटर गौमूत्र को तांबे के बर्तन में रखकर 5 किलोग्राम धतूरे की पत्तियों एवं तने के साथ उबालें। जब साढ़े सात लीटर गौमूत्र शेष रह जाए तो इसे आग से उतारकर ठंडा करें एवं छान लें। मिश्रण तैयार कर तीन लीटर को प्रति पंप के द्वारा तर बतर कर छिड़काव करेंगे तो फसल अच्छी तरीके से आपकी सुरक्षित हो जाएगी। ध्यान रहे कि यदि फसल छोटी है, पौधे छोटे हैं, तो ये जो आपने सॉल्यूशन या घोल तैयार किया है ये एक लीटर प्रति पंप होना चाहिए। मतलब कि एक ली, जो पंद्रह या सोलह लीटर का स्प्रे पंप होता है, यदि पंद्रह लीटर का है तो एक लीटर ये आपका घोल और उसमें चौदह लीटर पानी, सोलह का है तो एक लीटर घोल पंद्रह लीटर पानी। इस तरीके से आपको स्प्रे करना है। और यदि फसल मध्यम आकार की हो गई है, थोड़ी बड़ी हो गई है, तो एक से डेढ़ लीटर आप ले सकते हैं ये सॉल्यूशन। और अधिक बड़ी हो गई है फसल तो दो से तीन लीटर आप ये घोल लीजिए और बाकी का शेष पानी से पंप को भर दीजिए। यदि इस तरीके से आप स्प्रे करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी और फसल आपकी सुरक्षित बनी रहेगी। जो भी रोग वायरस कीट लगे हुए हैं वो सब खत्म हो जाएंगे। अब बात करें, इसमें एक मोजेक रोग लगता है, यह विषाणु के द्वारा होता है और पत्तियों की बढ़वार रुक जाती है और वे मुड़ जाती हैं, जिन्हें हम कुकड़ा बोलते हैं। फल छोटे बनते हैं और उपज कम मिलती है। यह चेपा रोग के कारण होता है। इसकी रोकथाम के लिए नीम का काढ़ा या गौमूत्र में आपको धतूरे, सीताफल के पत्ते, नीम की पत्ती, इन सभी को मिलाकर फसल को अच्छी तरीके से तरबतर कर देना है तो आपकी ये समस्या खत्म हो जाएगी। अब बात करें उपज की, तो यहाँ लौकी की फसल प्रति हेक्टेयर आपके लिए 100 से 150 क्विंटल प्रति हेक्टेयर फसल आराम से मिल जाएगी बिना किसी परेशानी के। यदि आपको मौसम का भरपूर सहयोग मिल जाता है और फसल अच्छी बनती है, रोग वायरस नहीं लगते हैं, तो फसल आपकी अच्छे से बन जाएगी। और यही प्राइस को ध्यान में देखते हुए या फिर फसल को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर आप काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन ले सकते हैं और लाखों में इनकम कर सकते हैं। किसान भाइयों, बस आपके लिए यहाँ पर एक खेती करने का तरीका आना चाहिए, बाकी का सब आप कर लेंगे। साथ ही मौसम का भरपूर सहयोग मिल गया तो भी आपका काम बन जाएगा और मार्केट में अच्छा भाव मिल गया तो भी आपको आराम से लाखों रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लौकी की खेती कर सकते हैं। और यदि आपके कोई डाउट हैं या किसी तरह के कोई सवाल हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी कैसी लगी कृपया हमें कमेंट कीजिए। आपके जो भी सवाल हैं, जवाब हैं, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी लाइक कीजिए और ऐसे ही वीडियोस प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए smart business plus YouTube channel को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।